Welcome back नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity. अच्छा आजिल, अब इस सेगमेंट में हम बड़े ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं। जैसे कि आप, आपको पता है कि अक्सर हम प्रोग्राम में टेक्नोलॉजी का जिक्र ज़रूर करते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी के बगैर कोई भी शोबा ज़िंदगी हो अधूरी सी लगती है। हर फील्ड में टेक्नोलॉजी अपना रोल प्ले कर रही है और दिन ब दिन ना कोई ना कोई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, ये भी आप देखते होंगे अक्सर। हम बात करेंगे आज ही Artificial Intelligence, Machine Learning के बारे में कि किस तरह से इन्होंने इंसानों को भी, अगर ये कहें कि इंसानों को भी रिप्लेस कर दिया है तो गलत नहीं होगा, काफ़ी हद तक हमारे स्टूडेंट्स इन पे रिलाई करने लग गए हैं।
बिल्कुल।
क्या है जी ये टेक्नोलॉजीज़ और किस तरह से ये काम कर रही है, इस पे आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। प्रोग्राम में जी हमारे साथ मौजूद हैं Professor Dr Yasir Niaz Khan और ये जी एआई एक्सपर्ट हैं, Artificial Intelligence Expert हैं।
और ताहिरा, मैं एक हमारे जो आज के गेस्ट हैं उनकी ख़ास बात बताना चाहूँगा कि इन्होंने PhD in Artificial Intelligence and Robotics में की है, जर्मनी से की है, और ना सिर्फ पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी बल्कि जर्मनी की यूनिवर्सिटी में टीचिंग भी की है।
ज़बरदस्त। सर को प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं बिना किसी ताखीर के, और जो जो आप लोगों के दिमागों में क्वेश्चंस हैं कि एआई क्या है जी, ये टेक्नोलॉजी, वो सर से आज जानते हैं। सर सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला और आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में।
सर बेसिकली ये Artificial Intelligence and Machine Learning जो है इसने तेज़ी से दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबज़ूल करवाई है।
Thank you.
सर ये Artificial Intelligence है क्या, इसकी शुरुआत कैसे हुई?
बिल्कुल।
इसकी शुरुआत ऐसी हुई कि हमने जब ये देखा कि पूरी कायनात में सबसे जो इंटेलिजेंट हमें नज़र आती है मखलूक वो इंसान है।
बिल्कुल।
तो इंसानों की इंटेलिजेंस को क्या हम मशीन्स के अंदर रेप्लिकेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो आज से कोई सत्तर अस्सी साल पहले ये फील्ड स्टार्ट हुई थी और उस वक्त थोड़ा थोड़ा करके वो Artificial Intelligence के मॉडल्स बनाते गए, लेकिन उस वक्त के कंप्यूटर्स इतने पावरफुल नहीं थे कि वो उसको फुल स्केल पे लेके आ सकते।
ठीक है।
पिछले कुछ सालों के अंदर हमारे पास जो है वो कंप्यूटर्स की पावर इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अब वो जो है इंसानी इंटेलिजेंस के करीब आना शुरू हो गए हैं और वो इस इतने अच्छे हमें आंसर्स देना शुरू हो गए हैं जो कि हम नॉर्मली ह्यूमन बीइंग के साथ एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं।
क्योंकि सर हमने अक्सर देखा है कि अब इस तरह के लेटेस्ट लेटेस्ट टूल्स आ गए हैं कि क्वेश्चंस, अगर आपको कोई भी बात पूछनी है तो आपको किसी दूसरे पर्सन से कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट वो टूल्स को इस्तेमाल करें, आपको हर किस्म के, मेरा ख्याल है हर क्वेश्चन का आपको आंसर मिल जाता होता है ना इतना।
जी बिल्कुल।
अच्छा, आप SafeCity से भी आपका ताल्लुक है तो मुझे ये बताइएगा कि SafeCity में किन किन क्या क्या प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिनमें जिनमें Artificial Intelligence और Machine Learning का इस्तेमाल हो रहा है और ये टेक्नोलॉजी किस तरह से इन इन सब तमाम प्रोजेक्ट्स को मतलब उसमें हेल्प प्रोवाइड कर रही है?
हाँ जी, SafeCity के लिहाज से जो डिफरेंट तीन डिफरेंट डोमेन्स में काम हो रहा है। एक ट्रैफिक के डोमेन में काम हो रहा है जिसमें ट्रैफिक के बहाव को तसलसल के लिए जो है जितने भी स्टेप्स लिए जा सकते हैं वो किए जाते हैं। जैसे माजी में आपने देखा होगा कि ई चलान इशू किए जाते थे ट्रैफिक वायलेशंस के ऊपर, उसके ऊपर काम हो रहा है कि उसको बढ़ाया जाए।
बिल्कुल।
इसी तरह क्राइम के ऊपर कि वांटेड क्रिमिनल्स जो हैं उनको शहर के अंदर ढूंढना हो SafeCity कैमरास के अंदर, तो उसके ऊपर हम उस कर सकते हैं।
ठीक है।
और एक और इनिशिएटिव जो SafeCity ने लिया है वो है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन का, कि आपको पता है कि लाहौर और बड़े शहर जो हैं उनमें पॉल्यूशन के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं।
ठीक है। बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल।
तो ऐसे फैक्टर्स को आइडेंटिफाई करना जिनकी वजह से पॉल्यूशन होती है और उनको मॉनिटर करना और उनके ऊपर ट्रिगर जनरेट करना, ये हमारा मकसद है Artificial Intelligence के ज़रिए।
मतलब ओवरऑल देखा जाए तो सारी फील्ड्स को कहीं ना कहीं एआई कवर कर रही है ना, हर फील्ड में एआई मौजूद है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली अब हर फील्ड के अंदर आना शुरू हो गई है और हर फील्ड जो है इससे फ़ायदा उठा सकता है।
बिल्कुल।
सर, SafeCities में Artificial Intelligence और Machine Learning बेस्ड कोई सॉफ्टवेयर पहले से ऑपरेशनल्स भी हैं जो काम कर रहे हैं?
जी बिल्कुल हैं। ई चालान जो है ट्रैफिक वायलेशन के ऊपर, रेड सिग्नल की जंपिंग हो गई या स्पीड वायलेशन के ऊपर ई चालान जनरेट होते थे, कुछ वायलेशंस के ऊपर होते थे। अब उसको सिस्टम को एक्सपेंड किया जा रहा है कि तमाम वायलेशंस के जो हैं चालान जो हैं वो Artificial Intelligence इंक्रीज कर रहे हैं।
मतलब नंबर ऑफ वायलेशंस में इंक्रीज कर दी है बेसिकली कैमरास ने, ठीक है।
एग्जैक्टली।
अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि कानून नाफिज करने वाले जो अदारे हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, इसमें ये किस तरह से अपना रोल प्ले कर सकती है और क्या इस इस एआई का मुस्तकबिल देखते हैं इन अदारों को जब जो ये यूज़ करेंगे टेक्नोलॉजी?
जी बिल्कुल, उसके अंदर जैसे मैंने बताया था कि वांटेड क्रिमिनल्स जो हैं उनका रिकॉर्ड मेंटेन करके उनको पूरे मुल्क के अंदर ट्रैक किया जा सकता है।
बिल्कुल।
इसी तरह स्टोलन व्हीकल्स जो हैं उनकी ट्रैकिंग की जा सकती है, मॉब्स को डिटेक्शन की जाती है, मॉब बिहेवियर की मॉडलिंग कर सकते हैं।
ठीक है।
इसी तरह ऑनलाइन इंडिया के ऊपर जो हेट स्पीच और जो थ्रेटनिंग बिहेवियर है, हरासमेंट है, वुमेन हरासमेंट के ऊपर काफ़ी काम इसके ऊपर हो सकता है।
क्योंकि वैसे तो पहले ये देखा जाता था ना, हम कीवर्ड लगा के सर्च कर रहे होते थे कि किस तरह से हम कौन इस तरह के कमेंट किसने किए हैं या किस किसका आया हुआ है, तो इस टेक्नोलॉजी के तहत वो कीवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म हम्म हम्म। कीवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ठीक है।
आपके सारे सोशल मीडिया को एनालाइज करने के बाद जहाँ जहाँ पे इस तरह की हेट स्पीच हो रही है या ऑफेंसिव वर्ड्स यूज़ हो रहे हैं, वो सारे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके और उनके अलर्ट्स जनरेट होना शुरू हो जाएंगे।
ठीक है। ठीक है।
सर, हाल ही में SafeCity के अलबैरूनी रिसर्च सेंटर का क़याम वजूद में आया है।
ठीक है।
सर, ये रिसर्च सेंटर का मकसद क्या है इस रिसर्च सेंटर का?
इस रिसर्च सेंटर का भी यही है कि पुलिस के अंदर जो है वो Artificial Intelligence बेस्ड रिसर्च को लेके आया जाए और Artificial Intelligence बेस्ड जितने भी सॉल्यूशंस हैं उनकी ट्रेनिंग करवाई जाए पुलिस के अंदर भी।
ठीक है।
उसमें हम यही ट्रैफिक, एनवायरनमेंट, क्राइम, इन चीज़ों के ऊपर जो इनको हम जिस तरीके से एआई के ज़रिए इम्प्रूव कर सकते हैं वो सारी रिसर्च को इसके अंदर कंडक्ट करवाया जाए, रिसर्चर्स को हायर करके, और इस फील्ड के अंदर पाकिस्तान के अंदर इंडिजिनस जो है कैपेबिलिटी पैदा की जाए।
ठीक है। ठीक है। अच्छा सर, ये एक डोमेन तो बहुत बड़ी है, सारी फील्ड में इसका काम हो रहा है, तो इस डोमेन में रहते हुए कोई ऐसा हैरान कुन काम, मिसाली काम जो आप शेयर करना चाहें, जो आपको लगता हो कि ये काम बहुत ही बेहतरीन काम हुआ है एआई के आने के बाद?
हाँ जी, दो तीन काम हैं ऐसे। आ, पहले कुछ अर्सा पहले तो जो वीडियो और इमेज जनरेशन का काम हुआ था, जिसके अंदर हमें नज़र आया था कि फेक वीडियोस भी बन जनरेट होना शुरू हो गई थी और उनकी डिटेक्शन पे भी काम हुआ था। ये बड़ा एक रेवोल्यूशनरी काम था।
ठीक है।
सेकंड, आपने देख लिया है कि चैट जीपीटी का काम है कि जिसमें आप जिस उस एजेंट से जो भी क्वेश्चन कर लें वो हर क्वेश्चन का कुछ ना कुछ आपको आंसर दे देता है और 90% ऑफ द केसेस में वो आंसर सही ही होता है।
बिल्कुल। ऐसे ही है।
और तीसरी चीज़ जो है जिसको मैं रेवोल्यूशनरी समझता हूँ वो ऑटोनोमस कार्स हैं, जैसे टेस्ला की मिसाल है कि जिसके अंदर आपको ड्राइवर नहीं चाहिए होता, आप पीछे बैठ जाते हैं और गाड़ी को कहते हैं और वो पूरे मुल्क में आपको लेके वो घूम सकती है गाड़ी।
बिल्कुल। मतलब ड्राइवरलेस कार्स हैं और आप इजीली उसको गाइड करके मूव कर सकते हैं कहीं पे भी और ये बाकी बहुत बड़ी रेवोल्यूशन है।
एग्जैक्टली ड्राइवरलेस कार्स के अंदर।
और सर दुनिया जो है वो तेज़ी से उसका रुझान ऑनलाइन बिजनेस की तरफ सर बढ़ रहा है, तो ऑनलाइन बिजनेस में Artificial Intelligence और Machine Learning किस तरह से अपना लोहा मनवा रही है?
हम्म हम्म। ऑनलाइन बिजनेसेस के अंदर भी Artificial Intelligence और Machine Learning जो है वो बिजनेसेस को स्केल अप करने के अंदर, उनकी आउटरीच पूरी दुनिया में बढ़ाने के अंदर, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को इंक्रीज़ करने के मुतालिक और सॉफ्टवेयर हाउसेस का जो अपना काम है उसको रिड्यूस करने के मुतालिक। पहले जो काम दस लोग किया करते थे, अब वो दो लोग कर सकते हैं Artificial Intelligence को यूज़ करने के बाद। तो जो इंडस्ट्री की जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गई है Artificial Intelligence के ज़रिए।
सही। सर, एक आम ख्याल ये भी है कि ये जो ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं, ये रोबोट्स हैं, ये आने वाले वक्तों में इंसान को रिप्लेस कर देंगे। क्या समझते हैं कि ऐसा पॉसिबल है? क्या मशीन इंसान का मुतबादिल हो सकती है?
नहीं, ये पहले भी खौफ था जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई थी कि जब इंडस्ट्री लगेगी तो लोग तो बेरोज़गार हो जाएंगे।
बिल्कुल।
हालांकि ऐसा नहीं हुआ, उनकी नेचर ऑफ जॉब बदल गई। जो पहले बहुत ज़्यादा हार्ड लेबर होती थी वो अब कम हो गई है और लोगों की जो वर्किंग कंडीशंस है वो ज़रा बेहतर हो गई हैं। इसी तरह रोबोट्स आने से भी लोगों की जो वर्किंग कंडीशंस है वो और ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएंगी। अब हम देखते हैं कि कोयले की कानों में लोग मज़दूर जाते हैं, सारा सारी ज़िंदगी वो वहाँ पे गुजार जाते हैं, दमे के मरीज़ हो जाते हैं, एक्सीडेंट होते हैं तो वो उसके अंदर फंस जाते हैं।
बिल्कुल।
तो वहाँ पे हम उन रोबोट्स को भेज सकते हैं और जो इंसान है वो रिमोटली बैठ के बैठ के उनको मॉनिटर कर सकते हैं।
ऐसे ही है।
इसी तरह मिसाल है न्यूक्लियर प्लांट्स की या जहाँ पे भी हैज़र्डस काम है वहाँ पे वहाँ से हम इंसानों को ज़रा सा पीछे ले आएँ और रोबोट्स को आगे भेज दें जहाँ पे उनको नुकसान पहुँच सकता है।
मतलब ऐसा हो ऐसा होगा आने वाले वक्तों में कि हमें हर जगह पे रोबोट्स ही नज़र आ रहे होंगे, हर काम करते हुए रोबोट्स नज़र आ रहे होंगे।
अल्टीमेटली तो होगा, लेकिन जितना जल्दी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना जल्दी नहीं होगा, काफ़ी टाइम लग जाएगा इस काम में।
Sir thank you so much, आपके कीमती वक्त आपने हमें इतनी मुफीद बातें बताई। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि आजकल एआई मतलब इतनी लेटेस्ट और इतनी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि आप खुद हैरान हो जाते हैं इसके नए नए फीचर्स के बारे में।
बिल्कुल।
जैसे सर ने चैट जीपीटी का जिक्र किया कि मेरे ख्याल अब तो स्टूडेंट्स भी ऐसे ही हैं कि अपने प्रोजेक्ट्स अगर आपको कहीं से मिल गया, किसी टीचर ने दे दिया, तो you have to know, मतलब आपको परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। चैट जीपीटी आप लिखा अपना क्वेश्चन और आपको हर तरह के आंसर फौरी तौर पर मिल गए। ऐसे ही है।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल।
तो आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़रूर करें, लेकिन आप ख़ुद की नॉलेज को भी आप इम्प्रूव करें। आपके पास नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी अपना रोल प्ले कर रही करिए, लेकिन आपका नॉलेज भी बहुत ज़रूरी है। इसी बात पे लेते हैं छोटी सी ब्रेक, स्टे विद अस।